भारत में एक तरफ भारत जोड़ो नयायात्रा चल रही है तो दूसरी तरफ राजनैतिक उठापटक भी लगातार तेज है 2024 के चुनाओ से पहले बीजेपी अपना हर हतकंडा आजमा लेना चाहती है तो कॉंग्रेज भी अपना कोई भी पैतरा छोड़ना नहीं चाह रही है एक तरफ यात्रा चल रही है तो दूसरी तरफ बिहार में सरकार गिर जा रही है सत्ता परिवर्तन हो जा रहा है यात्रा जारखंड पहुँचे उससे पहले ही जारखंड में सीम की गिरफतारी हो जा रही है और नए सीम को कुर्सी पर बिठाया जा रहा है इस सबसे कही न कही अनुमान तो ये लग रहा है कि भारत जोडो नयायात्रा का असर जो है वो सरकार और सक्तापक्ष धीरे-धीरे कम करना चाहती है लेकिन इसके परिणाम क्या आ रहे हैं वो भी आपको जानने चाहिए इधर रहुल गांदी के नेत्रत में कॉंग्रेस की भारत जोडो नयायात्रा जारखन में तीसरे दिन पाकुल पहुंची जहां उम्रे जन सहलाब ने ये साफ कर दिया भाजपा के गड़ में इंडिया गडबंदन ने सेंद मारी की कहानी शुरू कर दी है लेकिन इसके परिणाम क्या होंगे ये वागे पता चलेगा हिमन सोरेन के स्तीफे के बाद ये माना जा रहा था कि गडबंदन वहां कमजोर हो गया है लेकिन जारखन के नय मुख्यमंत्री बने चमपई सोरेन ने इस यात्रा और रहुल गांदी का स्वागत किया और भाजपा पर जमकर हमला बोला उन्होंने जोरदार भाशन देते हुए कहा कि नया यात्रा मनिपूर से चलकर जारखन पहुची है और इस यात्रा में भाजपा के अन्याय को जड़ से खत्म करने की योजना बनी है अब सवाल ये उठ रहा है कि आखिर ये अन्याय की लड़ाई किसके खिलाफ है इस दौरान इंडिया गटबंदन की एकता जारखन में मजबूत दिखी जब मंच पर एक साथ गटबंदन के दलों ने न्याय के हक में अपनी आवाज बुलन की याद रहे कि जारखन भाजपा का गड़ है और यहाँ पर 14 लोग सभा सीटों में से 12 सांसत भारती जनता पार्टी के हैं बावजूद इसके रहूल की जारखन यात्रा में जो जनसैलाब उमड़ा है जो भारी भीड दिखी है जो रहूल गांदी को समर्थन मिला है उससे कहीं न कहीं भारती जन्ता पार्टी की समस्या है तो बढ़ी हैं। अपनी सबा को संबोधित करते हुए राहूल गांदी ने हेमन सुरिन पर E.D. की कारवाई पर भी भाजपा को जम कर घेरा है और भारती जन्ता पार्टी पर हमला किया है। उन्होंने का कि भाजपा ने E.D. का दुरुपयों करते हुए जूट और डर का महौल बनाया है। लेकिन उनकी ये कोशिश नाकाम होने वाली है। पाकुड की सभा और इंडिया गटबंधन के इस एक जुटता से लगबगे साफ है कि E.D. का डर अब लोगों के मन में या फिर विपक्ष के मन में नहीं रहा है। और जारखंड में तमाम सियासी उठापटक के बाद भी गटबंधन अभी एक जुट है। तो भाजपा का एक और गड़ अब कॉंग्रेस के निशाने पर है। अगर जारखंड में कॉंग्रेस काम्याब होती है तो भाजपा की सीटे कम हो सकती है। अब सवाल ये है कि भाजपा के गड़ में क्या कॉंग्रेस का इंडिया गटबंधन कोई जगह बना पाएगा। तो इसका जवाब आप हमें कमिंट बॉक्स में बता सकते हैं। हमारी आज की स्टोरी आपको कैसी लगी हमें कमिंट बॉक्स में जरूर बताईए। चैनल को स सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाईए ताकि आगे आने वाली तमाम अपडेट्स आपको मिलती रहें। तब तक के लिए धन्यवाद।